वंदे दोस्तों, Vakshi के समृद्ध भारत विजन के अंतर्गत मैं वरुण कुमार आपका हार्दिक अभिनंदन करता हूं। बच्चों की हेल्थ ड्रिंक्स, आज से 20-30 साल पहले दूध के अंदर ताकत होती थी। दूध की ताकत को अगर बढ़ाना होता तो, तो क्या करते थे, बादाम डालते थे, घी डालते थे, केसर डालते थे, इलायची डालते थे, ये सब कुछ डाला जाता था, घी डालते थे देसी गाय का। अब उसके बाद में एक ट्रेंड आया, विज्ञापन आने शुरू हुए जिसके अंदर कहा गया कि आपके दूध की ताकत को बढ़ाने के लिए इन सब चीज़ों की आवश्यकता नहीं है, तो क्या लेना चाहिए, आप बाज़ार में आने वाले डब्बों का इस्तेमाल करें। फिर चाहे बॉर्नविटा हो, चाहे कॉम्प्लान हो, चाहे बूस्ट हो, इस तरह के हेल्थ ड्रिंक्स जो थे मार्केट में आने शुरू हुए। अब जब 20-25 साल बीत गए तब हमें पता चला कि जो दूध हम बच्चों को पिला रहे थे वो भी मिलावटी हो गया, और जितने ये हेल्थ ड्रिंक्स हम पिला रहे थे इसके अंदर भी कम से कम 50 से 60% तो केवल चीनी ही ऐड कर दी गई। अगर इसके अंदर मूंगफली का भी हमने पाउडर अगर ऐड किया तो वो मूंगफली भी खोखली थी, जो बाजार के अंदर से जो सूखी हुई मूंगफली आती है इस तरह से थी। मैक्सिमम कंपनीज के अंदर जब तेल हम निकाल देते हैं, तेल के बाद में जो खल बच जाती थी जिसको पहले हम जानवरों को डालते थे, वो खल इन कंपनीज के द्वारा जो है वो खरीदी जाती है और उसको सुखाने के बाद में इस तरह के जो प्रोडक्ट्स हैं उनको बनाने में इस्तेमाल कर दिया जाता है। तो ये सारी चीज़ें जब हमने खिलाया बच्चों को, और वो भी 300-400 रुपये किलो के अंदर डालकर, दूध की ताकत भी कम हुई और उसके स्थान पर हमने ये प्रोडक्ट था जो बच्चों को देना शुरू किया। अब सवाल ये आता है कि क्या सच में ये प्रोडक्ट्स आपको लगता है कि हम अपने दूध के अंदर अगर मिक्स करके देते हैं तो बच्चों के एनर्जी लेवल्स बढ़ सकते हैं? खासकर आज के दौर में जब हम दूध जो दे रहे हैं उसके ऊपर खुद ही क्वेश्चन मार्क है कि वो दूध असली है कि नहीं। तो अगर आपके घर के अंदर शुद्ध, सबसे पहली बात है कि बच्चों के लिए एक चीज़ जो हमें समझनी चाहिए वो ये, बाकी सारे प्रोडक्ट्स को बाहर करिए, ये 300-400 रुपए किलो को भी अपने घर के अंदर शुद्ध दूध के राशन के अंदर डालिए। और पहली रिक्वायरमेंट है बच्चों को सबसे पहले शुद्ध दूध देना। अब ये एक समस्या है हमारे समाज के अंदर कि हम 50 से 60 रुपए लीटर दूध लेते हैं, उसके लिए फिर 400 या 500 रुपए किलो के हिसाब से या 700-800 रुपए किलो के हिसाब से ये हेल्थ ड्रिंक लेकर आते हैं, उस मिलावटी दूध के अंदर इसको मिक्स करके देते हैं। प्रक्रिया ये ठीक नहीं, इससे ज़्यादा बेटर है देसी गाय का दूध लें, 20-25 रुपए लीटर हमारा एक्स्ट्रा खर्चा गया, लेकिन कम से कम बच्चे को दूध तो प्योर मिला। और अगर दूध प्योर हो जाए तो इन सारी चीज़ों की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो अगर हमारे घर में अफोर्डेबिलिटी की दिक्कत है तो पहली कोशिश हमें ये करनी चाहिए कि शुद्ध दूध दें बच्चों को। नकली या मिलावटी दूध के अंदर ये हेल्थ ड्रिंक्स मिलाकर देना समझदारी नहीं है। अब ईश्वर की दया से अगर हम अफोर्ड कर सकते हैं तो हम आपको कुछ आज की वीडियो में बताएंगे ऐसी चीज़ें कि अगर बच्चों को शुद्ध देसी गाय का दूध हम दे रहे हैं तो उसके बाद में कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो उनके दूध में और ऐड की जा सकती है जिससे इसकी ताकत और बढ़ जाए। कुछ कुछ प्रयोग हैं जो हमने करे और जिसके बारे में हम आपके साथ में साझा करना चाहेंगे। सबसे पहले क्या करें, शुद्ध केसर लेकर आएँ, ओरिजिनल केसर लेकर आएँ।
अब ये प्रयोग करना है कि केवल इलायची का पाउडर और केवल केसर भी अगर दूध के अंदर हम डाल दें और थोड़ी सी खांड डाल दें तो आपके घर के अंदर बादाम का पाउडर थोड़ा सा डाल दें तो आपके घर का ही दूध ज़्यादा ताकतवर हो गया, आपके सामने डली हुई सामग्री से हुआ, आपको पता है हमने अपने बच्चे को क्या खिलाया। तो एक समझदारी तो यही है कि अगर सर्दियों का खासकर टाइम है तो उसमें थोड़ा केसर डालें, थोड़ी इलायची डालें, थोड़ा सा आप बादाम का पाउडर उसके अंदर डालें और ये सारी सामग्री जो है आपके घर के अंदर उपलब्ध होती है किचन में, तो बाहर से जाने की जरूरत नहीं। और दूध कई गुना ज़्यादा ताकतवर भी और टेस्टी भी दोनों हो सकता है। अगर गर्मियों का समय हो तो इसी के अंदर क्या कर सकते हैं, गुलकंद को ऐड कर सकते हैं। गुलकंद का एक या दो चम्मच जो है आपने दूध के अंदर अच्छे से मिक्स किया, बल्कि शेक या ब्लेंड करके दिया, बच्चों को बहुत टेस्टी बन सकता है। केसर का उपयोग थोड़ा गर्मी में कम, सर्दी में हल्का सा ज़्यादा, केसर थोड़ा गर्म तासीर का होता है। इलायची का उपयोग कर सकते हैं आप। ये सारी चीज़ें जो है इस्तेमाल हो सकती है दूध की ताकत बढ़ाने के लिए। हल्दी वाला दूध अगर बच्चों के लिए बनाना चाहें, एक चौथाई चम्मच हल्दी डाली, थोड़ी सी काली मिर्च डाली, शुद्ध देसी गाय का जब दूध को अच्छे से आपने पका लिया उसमें थोड़ी सी खांड डाल दीजिए। खांड से दूध का टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है। और अगर सर्दियों में हम ऐसा दूध बच्चों के लिए बनाने लग जाएं, उसके बाद में जब उतारा एक चम्मच उसमें शुद्ध देसी गिर गाय का घी डाल दीजिए एक चम्मच, इससे ताकतवर दूध कभी बन सकता है क्या? तो हम अपने बच्चों को ऐसा दूध पिलाकर हमें बच्चों को कोशिश करनी चाहिए, संध्या समय के बाद में हमें ऐसे दूध बच्चे को पिलाने चाहिए। दिन में दो बार चाहे दूध मत पिलाओ, एक गिलास पिलाओ, रात को पिलाओ, लेकिन पिलाओ अच्छी क्वालिटी का, ये बहुत ज़रूरी है। ये भी हमारी दिक्कत है, हम 50 या 60 रुपए लीटर के दो या तीन गिलास दूध जो है वो दिन में बच्चे को पिलाते हैं। जब दूध नकली है तो तीन गिलास फ़ायदा नहीं करेगा और असली है तो वो एक गिलास भी आपको काम करके देगा। हम बच्चों को दूध कम थोड़ी देते हैं, फिर भी कैल्शियम की कमी है, तो इसके कारण सबसे मुख्य कारण यही है कि दूध ही जब ताकतवर नहीं होगा तो कैल्शियम की कमी तो आएगी आएगी शरीर में। तो ये बेसिक जो एक छोटी सी चीज़ है उसको हम समझने का प्रयत्न करेंगे। ये देखिए, ये प्रयोग था जो Vakshi के अंदर किया गया। आपने एक एडवर्टीजमेंट हमारी देखी होगी, जब हमने वीडियो बनाई थी हमने उसमें रेसिपी बताई थी कि Vakshi Nutritional Powder बनता कैसे है। उस रेसिपी की वीडियो मैं आज कोशिश करूंगा डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको दूंगा। इस तरह के प्रयोग घर में करने चाहिए। पहले आज से बीस, पच्चीस, तीस साल पहले हम अपने बच्चों के लिए घर में बहुत सारी चीज़ें बनाते थे, इसीलिए उनमें ताकत बनती थी। आज हम सारी चीज़ें बाज़ार से ख़रीदने की कोशिश करते हैं, इसीलिए चीज़ें खोखली हो जाती हैं। तो जो चीज़ें हम घर में बना सकते हैं उसको घर में ही बनाने की कोशिश करनी चाहिए। Vakshi Nutritional Powder की रेसिपी हमने डाली है, डिस्क्रिप्शन में लिंक को देखिएगा। कोशिश करें हम अपने घर में बच्चों के लिए बना सकते हैं क्या। जब आप अपने बच्चों के लिए बनाएंगे तो बहुत ज़्यादा अच्छी और उम्दा चीज़ों का इस्तेमाल करेंगे। बाहर से कोई भी इंसान अगर बनाए तो इतनी हाई ग्रेड की चीज़ों का इस्तेमाल शायद नहीं कर पाए, इस बात को समझना चाहिए। Vakshi Nutritional Powder में क्या डालते थे हम? बादाम डालते हैं। मैं एक अंदाज़ा बता रहा हूँ, अगर तीन किलो पाउडर बनाया जाएगा तो उसके लिए एक किलो बादाम डालो, उसके अंदर तकरीबन आपका एक किलो तक का जो है मखाना आ जाता है, उसमें 500 सॉरी 500 ग्राम जो है मखाना आ जाता है। 500 ग्राम के सारी तरह के मगज यानी कि बीज, जैसे सूरजमुखी के बीज हो गए, आपके पम, पम्पकिन सीड्स हो गए, खीरे के बीज हो गए, वाटरमेलन तरबूज के बीज हो गए, खरबूजे के बीज हो गए, ये सब उसके अंदर डलते हैं। और उसके बाद में बचा हुआ एक किलो जो है वो आपने खांड मिला दी। तो इस तरीके से एक बहुत ताकतवर चीज़ गई। क्या गया बच्चे के शरीर में? ड्राई फ्रूट गया, सारे बीजों की ताकत गई। इतना मुश्किल काम नहीं है, सीधा आपने ग्राइंड करा, पाउडर बनाया और इस तरह से आपने खांड के साथ मिक्स करा और बच्चों के दूध में हम ब्लेंड करके दे सकते हैं। हमें पता है कि हमारे साथ में जो ड्राई फ्रूट्स अगर बच्चों के दूध में ऐड करेंगे तो ताकतवर है, फिर भी कई लोग हैं जो अपने घर में समय नहीं निकाल सकते। तो ये देखिए कंपनी ने निकाला नट्स एंड सीड्स पाउडर। इसमें क्या है, ये महंगा पड़ता है थोड़ा, ये देखिए छोटी सी बॉटल है, लेकिन ये मेरे ख्याल से तीन सौ निन्यानवे रुपये की, क्योंकि ओरिजिनल चीज़ें अगर केसर और इलायची सब कुछ डलेगा तो फिर ये महंगी हो जाती है। इसीलिए कहते हैं कि कोशिश ये करनी चाहिए घर में बनाओ, नहीं बना सकते तो कम से कम ओरिजिनल चीज़ लेकर आने की कोशिश करनी चाहिए। ये एक प्रयोग है जो हमारे पास साउथ इंडिया से आया। अब वहाँ पर देखिए सबसे अच्छे जो प्रोडक्ट्स अगर बनते हैं, मैं ये कहता हूँ कि साउथ इंडिया के लोग बहुत अच्छे से मेहनत करके बहुत बढ़िया चीज़ बनाते हैं। ये एक हेल्थ मिक्स है जो मैसूर के पास एक गांव है, वहाँ पे महिला हैं, एम्पावरमेंट, विमेन एम्पावरमेंट के तहत बनाती हैं, वो मिलेट हेल्थ मिक्स बनाया। उन्होंने क्या करा, जो भी हमारे पास मिलेट्स होते हैं इनको भिगोकर और सुखाकर इसका पाउडर बनाया। उसके बाद में जितनी भी पल्सेस हैं, दालें हैं, इनको स्प्राउट किया। स्प्राउट करने के बाद में आपने स्प्राउटेड ग्रेन्स जो है उनका पाउडर बनाया। तो उनका कहना यह है कि अगर इस तरह का हमने जब अनाज है, जब उसको स्प्राउट करके उसका पाउडर बना दिया, अगर हम दूध या पानी के साथ में, अगर पानी के साथ में भी आप मिक्स करते रहेंगे तो एक तरह का हलवा बनना शुरू हो जाएगा। दूध के साथ में आप इसको मिक्स करते रहेंगे तो फिर आपकी जो एक खीर बननी शुरू हो जाएगी। तो इस तरह के पाउडर्स जो हैं वो बनाए जा सकते हैं। ये बल्कि महंगा भी नहीं है, ये मेरे ख्याल से आ जाता है ढाई सौ तीन सौ रुपये के आसपास में आधा किलो आ जाता है, तो ये किफ़ायती भी है। तो इस तरह का मिलेट हेल्थ मिक्स जो है वो बच्चों के लिए यूज़ किया जा सकता है। छोटे बच्चे जब होते हैं तो हम बाज़ार से क्या खरीदते हैं, सेरेलैक खरीदने लग जाते हैं। बाज़ार में जाते हैं और कहते हैं भाई बेबी फूड दे दो। बच्चों के फूड क्या केवल बाज़ार में आते थे? पहले तो घरों में ही बनते थे। अब सबसे आसान तरीका बच्चों का जो फूड है वो तैयार करने का, छः महीने सात महीने का भी बच्चा है तो सबसे आसान तरीका क्या हो सकता है? कोई भी अनाज हो, चाहे रागी हो, चाहे ज्वार हो, चाहे बाजरा हो, कुछ भी, इसमें रागी सबसे ज़्यादा ताकतवर बोला जाता है बच्चों के लिए, कैल्शियम से भरपूर होता है। तो जैसे रागी हुआ, इसको आपने अच्छे से भून लिया, आप समझ रहे हैं, और भूनने के बाद में आपने इसको ग्राइंड करके इसका फाइन पाउडर बना दिया। अब ये, ये देखिए, ये आटा नहीं है, क्योंकि अगर हम केवल रागी को पीसेंगे, ये भी एक लॉजिक है, अगर केवल आप रागी को सीधा ग्राइंड कर दोगे वो भी पाउडर बन जाएगा। रागी को भून के अगर आप पीसोगे तो वो रागी का सत्तू बनेगा। सत्तू में और आटे में क्या अंतर होता है? अगर केवल रागी को हम पीस देंगे पाउडर फॉर्म में और दूध के साथ में मिक्स करके बच्चे को देंगे तो वो थोड़ा सा शायद चिपक रागी तो खैर चिपकता बहुत कम है क्योंकि ग्लूटेन नहीं है, लेकिन गेहूं वगैरह के साथ में ये दिक्कत आपको आती है। जैसे गेहूं है, आपने अगर सीधा गेहूं को पीस दोगे तो गेहूं का आटा टाइप हो गया, उसको दूध वगैरह के साथ मिक्स करोगे तो वो फिर बच्चे के लिए हेल्दी नहीं होता। लेकिन अगर उसी गेहूं के साथ में आपने जैसे सूजी होती है वो भून दी और दूध के साथ में मिक्स करते हैं तो फिर आपका हलवा बन जाता है। ये चीज़ें होती है। तो रागी के साथ में ये रागी को आप थोड़ा भून लीजिए अच्छे से, भूनने के बाद में आप इसका पाउडर बना लीजिए, पाउडर बना के आप दूध के साथ में मिक्स करते रहिए तो आपका घर में सेरेलैक तैयार हो गया। क्या हमें बाजार से सेरेलैक लाने की जरूरत है? क्या ये इतना मुश्किल काम है जो हम घर में नहीं कर सकते? ऐसे आप अलग-अलग अनाजों के साथ उपयोग कर सकते हैं। अनाजों को भूनते जाइए, भूनने के बाद में आप उसको पाउडर कर दीजिए। पाउडर करने के बाद में ऐसा पाउडर जो है वो आप दूध के साथ में, पानी के साथ में मिक्स करते जाएंगे तो बच्चों का घर के अंदर ही सेमी सॉलिड फूड तैयार हो जाएगा। हालांकि अभी जो है हमारी बच्ची जो है वो चार पाँच महीने की हुई है, अब आगे खाना शुरू करेगी तो हम इस तरह के प्रयोग घर में करके देखेंगे और शायद आने वाले समय में हम आपको और रेसिपीज़ इस तरह की दे सकें। तो ये मैंने आपको बताया, जैसे एमरंथ होता है, बहुत ताकतवर अनाज होता है, इसका प्रयोग किया जा सकता है ऐसे कोशिश करने में। सामक का दलिया बच्चे को हम अब, बच्चा अगर पाँच छः महीने का हुआ है, छः महीने के बाद में जब वो थोड़ा सा सेमी सॉलिड फूड उसको हम देना शुरू करेंगे तो सामक का क्या हम मिलेट का दलिया बना सकते हैं? क्या ऐसा सूप जो है, मिलेट के दलिए का जो सूप है वो थोड़ा थोड़ा करके बच्चे को दे सकते हैं? ये उसके लिए बहुत अच्छा और ताकतवर हो जाता है। तो आज के घरों के अंदर हम इस तरह के प्रयोग नहीं कर रहे हैं, तो इस चीज़ का भी हमें ध्यान रखना चाहिए कि इस तरह के प्रयोग जो है वो हम कर सकें। तो ये वो बहुत सारी चीज़ें हैं जो मैंने आपको बताई हैं जो दूध के साथ में मिक्स कर सकते हैं, बच्चों को दे सकते हैं। अभी हमने भी इतने प्रयोग नहीं करे हैं, बच्चा जैसे जैसे जीवन में हमारे घर के अंदर आगे बढ़ेगा तो इस तरह के अलग-अलग प्रयोग करके मैं शायद अलग-अलग रेसिपीज़ आप सभी के साथ में शेयर कर पाऊँ। लेकिन ये वो मैंने सारे सेक्टर्स बताएं जिसके अंदर आप थोड़ी सी कोशिश करें और बच्चों का ध्यान रखें तो बाज़ार से जो हम उत्पाद लेते हैं उसको थोड़ा अगर हम कम करें, मजबूरी है हम नहीं कर सकते तो बाज़ार से लें, केवल शौकिया तौर पर शॉपिंग करने के लिए बाज़ार से हम उत्पाद ले आते हैं और बच्चों के खाने में हम डाल कर देते हैं, ये कहीं ना कहीं संस्कृति थोड़ी ठीक नहीं है। घर में अपने लिए, बच्चों के लिए जो जितनी चीज़ें हम अपने घर में बना सकते हैं रॉ मटेरियल से, ऐसा बनाकर अगर हम कोशिश करेंगे तो बच्चों के लिए मुझे लगता है कि बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें तैयार हो जाएंगी। बाकी हमने जो कुछ हमारे पास में अवेलेबल था जिससे हम बच्चों की जो है दूध की ताकत को बढ़ा सकें, उसके बारे में हमने आपको बताया। और इसी के साथ में भारत वंदे मातरम।